हे गाइस, देखो कुछ कुछ ऐसी कंपनी होती है जो retail investor को फंसाने के लिए हमेशा तैयार रहती है। अब दो चीज़ें, दो कंडीशन होता है। जो कुछ लोग हैं उनको लगता है कि ये हरकत जो है केवल छोटी कंपनी करती है, नहीं, ये हरकत बड़ी कंपनी भी करती है। देखो मैं आपको बता दूं कि ज़रूरी नहीं है कि गलती केवल छोटे लोगों से ही होता है। अगर गरीब है तो गलती हो गया, अमीर है तो गलती नहीं हो सकता करके, गलती सबसे होता है और गलत काम करने वाले बड़े और छोटे सब होते हैं। उसी तरीके से कभी-कभी जो बड़ी कंपनी होती है ना, वो भी बड़ा जाल फेंकती है। छोटी कंपनी क्या कर लेगी, कुछ नहीं कर पाएगी, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे, चलो भाई वैसे भी छोटी थी, वो तो डूब भी सकती है। लेकिन बड़ी कंपनी ज़्यादातर retail investor को फंसाने की कोशिश करती है। अब मेरा क्या है, मैं आपको बता दूंगा, जिनको समझना है वो इशारा समझेंगे और जिसको नहीं समझना है वो पाँच साल बाद जब उनका पैसा जीरो हो जाएगा तो समझ में आएगा। क्या होता है ना, देखो वक्त रहते संभल जाए तो ठीक है, नहीं तो जिस दिन वक्त ने हमें समझा दिया ना, बहुत तकलीफ होती है। देखो यहाँ पर बताया जा रहा है कि आईडीएफसी फर्स्ट बैंक अपने एक साल के हाई पे है और येस बैंक भी दौड़ रहा, तो ये सब के बारे में ये जानकारी दे रहे हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, किसी भी तरीके से आप कुछ भी कर लो, जितना दम लगाना है लगा लो, लेकिन ये स्टॉक आपको केवल एक ही काम करके देंगे, क्या फंसा के देंगे। देखा आपने, चक्रव्यूह एक ऐसी चीज़ होती है ना, सामने वालों को भी नहीं पता चलता है कि भाई मैं फंस रहा हूँ करके, ऐसी चीज़ होती है। आईडीएफसी लोगों को लगता है कि वाह आईडीएफसी ने क्या मतलब अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दिखाया। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो कब से कंपनी आई है, 2015 से कंपनी आई है। 2015 से आज तक का रिटर्न देखोगे तो नेगेटिव फोर्टी, ट्वेंटी फोर परसेंट का रिटर्न है, नेगेटिव ट्वेंटी फोर परसेंट का रिटर्न है। बताइए इतना ज़्यादा मतलब जो है पाँच सालों में तो मैं आपको बता दूं कि बैंक ही अच्छा खासा रिटर्न निकाल के देता है। ये तो छः सात साल हो चुके हैं यहाँ पर कंपनी का। अब दूसरी चीज़ लोग बोलेंगे क्या हुआ पाँच साल में गिरा हुआ तो अब भागेगा। अच्छा अब भागेगा, अब भागेगा। थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, इससे तेज़ तो बच्चे भागेंगे, इससे तेज़ तो मैं आपको बताऊंगा कि पैदा होते ही जो चार महीने के बच्चे होते हैं ना वो तेज़ भागेंगे, ये क्या भागेगा। तो यही मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक ट्रैप टाइप का है, ट्रैप समझा करो। बीच बीच में क्या होता है ना कि एक टेम्पररी तेज़ी देखने को मिलती है बीच बीच में, और इस तेज़ी के अंदर क्या होता है कि retail निवेशकों को पैसा जो है यहाँ पर लगाया जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो बड़े प्लेयर होते हैं वो बेच के निकलना चाहते हैं इस वजह से। तो और ये जो तेज़ी देखने को मिल रही है, देखो अब ध्यान से अगर हम देखते हैं, यहाँ पर मैं आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ, तो केवल 72% स्टॉक्स में तेज़ी आया है, इससे ज़्यादा तो यहाँ पर स्टॉक तेज़ भागा था, देख लीजिए कितना, तो 255% का रिटर्न देखने को मिला था। यहाँ पर भी अगर आप देखें तो यहाँ पर भी स्टॉक मतलब 60-70% का यहाँ पर भी रिटर्न दिया था, दिया था कि नहीं दिया था, यहाँ पर भी भागा था। लेकिन यहाँ पर भागने के बाद क्या हुआ, तो इससे भी नया एक लो बनाया, यहाँ पर भागने के बाद क्या हुआ, एक और लो बनाया, इससे भागने के बाद क्या हुआ, और एक नया लो बनाया। अभी जो भाग रहा है तो ये लो एंड लो चार्ट को फॉलो कर रहा है। और एक दो मैं, मैं आपको बता दूं, दो तीन क्वार्टर रिजल्ट अगर अच्छे आ गए, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ठीक हो गई। और ये ऐसे भी कंपनी नहीं है जिनके पास इनके पास एक अलग मोट है या फिर कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है। बैंक ही है, पचास बैंक है हमारे भारत देश में। सरकार खुद ही परेशान है, ये क्या चीज़ मतलब आ गई है जो मतलब पचास पचास बैंकों की ज़रूरत क्या है, लोगों के जेब में एक रुपया नहीं है, पचास बैंक है, समझ रहे हो ना। तो ये चीज़ होती है। तो थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ की कंपनी है, अगर आप खरीद रहे हो तो आपकी मर्जी है, आपको जो करना है देख लीजिए, लेकिन फाइनेंशियल एडवाइजर से मैं इतना ही बोलूँगा, एडवाइस ले लीजिए, क्योंकि ये सारे स्टॉक्स आपको एक टाइम पास की तरह ही करेंगे बस।
और उसी वहाँ पर येस बैंक के बारे में भी बोला गया था। येस बैंक तो कोई टॉपिक है ही नहीं डिस्कस करने वाला, कौन डिस्कस करता है भाई ऐसे चीज़ों के बारे में। हालांकि मैं तो नहीं करने वाला, बाकी मर्जी आपकी है। मैं भगवान से यही उम्मीद करूँगा और यही बोलूँगा कि भाई जिनका जिनका पैसा लगाया है उनको अच्छा प्रॉफिट निकाल के दे। हालांकि मेरे तरफ से तो एक रुपया अच्छा रिटर्न मिलने नहीं वाला, लेकिन उम्मीद देने में क्या है भाई, चलो ठीक है। हालांकि मैं ऐसे स्टॉक्स पे डिस्कस करने के लिए भी नहीं बोलूँगा, दूर रहना यही सबसे अच्छी चीज़ है। देखो स्टॉक मार्केट में क्या खरीदना है वो सेकेंडरी है, क्या खरीदना वो सेकेंडरी है, प्राइमरी क्या नहीं खरीदना है, है कि नहीं, क्या नहीं खरीदना है ये चीज़ ध्यान रखिएगा, है कि नहीं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। क्योंकि जब आपको पता चल जाएगा कि हमें किन किन चीज़ों से दूर रहना है तो अच्छी चीज़ें ऑटोमेटिक आपके सामने आ जाएगी। लेकिन आपको पता ही नहीं है क्या गलत है क्या सही है, आपको किसी भी चीज़ में हाथ मार दोगे तो नुकसान हो जाएगा। अब मैंने क्यों बोला retail investor के साथ खेल किया जा रहा है, देखो दो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी को बेचने के लिए बोला गया, बेचने के लिए बोला गया, और जो टारगेट दिया गया है ना वो पहले क्या होता था कि साथ में यहाँ पर वो लोग क्या मेंशन करते थे कि ये जो टारगेट है विद इन वन ईयर जो है ये अचीव हो जाएगा करके, इस टारगेट को अचीव होने में एक साल का टाइम लग गया। लेकिन अब ये वर्ड यहाँ से हटा दिए, अब टाइमिंग नहीं देते हैं, टाइमिंग नहीं देते हैं, समझ लो, अब हटा दिए इनको। लेकिन ये जो भी टारगेट देते हैं याद रखिएगा इंट्राडे का अलग टारगेट होता है इनका, ठीक है, इंट्राडे का अलग होता है और शॉर्ट टर्म का अलग होता है और लॉन्ग टर्म का अलग होता है, समझ रहे हो। और ये लॉन्ग टर्म में ही बोलते हैं। और इंश्योरेंस वाले कंपनियों से मैं आपको बता दूं, एलआईसी इतनी बड़ी कंपनी होके किसी को एक रुपया नहीं दिया, हालांकि लाखों करोड़ों का नुकसान करवाया है लोगों का, वो क्या रिटर्न निकाल के देगा। लेकिन पहले एक बात बताओ, अगर आप सुबह उठकर कोलगेट करते हो फिर खाना खाते हो तो कोलगेट का शेयर खरीद लो, चलेगा, सब कुछ अच्छा है। लेकिन सुबह मान लेते हैं अगर आपने लाइफ इंश्योरेंस खुद ही नहीं किया है और आप लाइफ इंश्योरेंस का शेयर खरीद रहे हो तो आपको प्रॉफिट कैसे मिले, मिल जाएगा। सोचिए, वॉरेन बफेट कोका कोला का शेयर खरीदे हैं, वो बोलते हैं मैं दिन में तीन चार बार कोक पी लेता हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है करके। हाँ भाई, तो समझ सकता है कि हाँ उस चीज़ों के बारे में उसको नॉलेज है तो खरीद रहा, कोई दिक्कत नहीं है। भाई हमारे पास खुद ही लाइफ इंश्योरेंस मैंने नहीं करवाया, या फिर पूरे ख़ानदान में या पूरे पीढ़ी में, और ना ही आने वाले लोगों को मैं नॉलेज देने वाला हूँ कि भाई तुम लाइफ इंश्योरेंस करवाना। मैं आपको बता दूँ, मतलब सबका अपना अपना इंटरेस्ट होता है, लेकिन लाइफ इंश्योरेंस करवाने वाले लोग केवल दो तीन परसेंट होते हैं, केवल दो तीन परसेंट। जैसे स्टॉक मार्केट में इंडिया में केवल पाँच परसेंट लोग ही पैसा लगाते हैं उस तरीके से। और ये वही भोले भाले लोग होते हैं जिनको ना इधर समझ में आता है ना उधर समझ में आता है, बस फंसते चले जा, चल जाते हैं। सेम एल आई सी भी। तो कोई भी लाइफ इंश्योरेंस मैं आपको बता दूं, अगर कोई कबाड़ी वाला है तो वो भी बोला भाई मैं भी लाइफ इंश्योरेंस दूंगा। कोई अगर पान बेच रहा है वो भी बोला मैं भी लाइफ इंश्योरेंस दूंगा। कोई मोबाइल नहीं, मोबाइल का कवर बेच रहा है वो भी बोला मैं भी लाइफ इंश्योरेंस दूंगा। सब लोग दे रहे हैं, मतलब है क्या, उनको पता है भाई केवल एक नाम देना है लोगों को और पैसा ले लेना है, देना तो है नहीं कुछ, है कि नहीं। और उसके बाद अगर कुछ होता भी है, मान सकते हैं कि अगर आपने कार इंश्योरेंस करवाया है तो जब आपका कार एक्सीडेंट होगा तो वहाँ पर भी बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बना दिए हैं। चौबीस घंटे के अंदर अगर आपने कंप्लेन करवाया तो रिकवर होगा। अगर आप, आप स्पीड ज़्यादा गाड़ी स्पीड चला रहे हैं तो वो वो वहाँ पर देखेंगे। अगर आप मान सकते हैं कि मान सकते हैं किसी तरीके से वो आइडेंटिफाई करेंगे कि आप होश में नहीं थे, आप ड्रिंक किए थे या फिर किसी तरीके से आपका ध्यान नहीं था, गलती आपका था बस, तो हम पैसा नहीं देंगे। इंश्योरेंस वाले को इतना झंझट रहता है। और सौ रुपये भी अगर मान सकते हैं आपका इंश्योरेंस का पैसा आना है तो वो लोग झगड़ा करने के बाद वो लोग केवल जो है चालीस रुपये ही देने के लिए तैयार होंगे। ऐसा ऐसा झंझट होता है, समझ रहे हो ना। इतना में तो मैं लोग बोलूँगा कि लोग चार पाँच गाड़ी और खरीद लेंगे, ऐसा होता है, समझ रहे हो। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कार इंश्योरेंस मत करवाओ, करवाओ, वो सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन लाइफ इंश्योरेंस में मतलब क्या होता है, थोड़ा प्रॉब्लम होता है। कुछ लोग बोलते हैं हेल्थ इंश्योरेंस करवा लो, कुछ लोग बोलते हैं टंग इंश्योरेंस करवा लो, कुछ लोग बोलते हैं लेग इंश्योरेंस करवा लो, कुछ लोग बोलते हैं हेयर इंश्योरेंस करवा लो, आपका बाल अगर टूट जाएंगे तो हम अपनी कंपनी से लगा देंगे, हाँ अगर आपका दांत टूट जाएगा तो हम लगा देंगे, आपका दांत टूट ही नहीं सकता, हम आपको ऐसा देंगे। तो ये सारी चीज़ों से मैं आपको बोलूँगा बहुत सारे फ्रॉड है दुनिया में, बचा करो, बस इतना ही। देखो मैं तो आपको इतना ही बोलूँगा कि बैंकिंग सेक्टर में अच्छे वाले कंपनी पर ध्यान दो, अच्छे वाले बैंक में H D F C, I C I C, Kotak हो गया, तो ये अच्छे वाले पर ध्यान दोगे ठीक है। ये I D F C, Yes bank, इस पर ध्यान दोगे तो मैं आपको बता दूं कल के डेट में आपका पैसा जीरो भी हो जाएगा तो आपको पता भी नहीं चलेगा, समझ रहे हो। पचास बैंक है हमारे भारत देश में, याद रखिएगा हमारा भारत देश इतना बड़ा है, पचास बैंक है, फिफ्टी चलते कितने हैं, केवल पाँच बैंक या छः बैंक ही चलते हैं और सारे पंचर हैं, सभी पंचर हैं, कितना भी हवा भर दो जाएगा ही नहीं क्योंकि ट्यूब ख़राब हो चुका उनका, समझ रहे हो, ये प्रॉब्लम है। और आजकल के डेट में हमारे भारत में सभी लोग एजुकेटेड हो चुके हैं भाई। बच्चे पाँच साल दस साल के बच्चे के पास फाइनेंशियल नॉलेज आ चुकी है, बिजनेस का नॉलेज आ चुका है। वो लोग बैंक से पैसा लेके बिजनेस करते हैं, ना कि अपना पैसा बैंक में डालते हैं। पहले ज़माना था, हाँ कमाते थे डाल देते थे। अब लोगों के पास लिबराइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, जैसे सरकार ने ये सारी चीज़ें जो है नए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए, भारत के लोग समझदार हो गए हैं, समझ रहे हो ना। बाकी आपकी मर्जी है, मैं तो आपको इतना ही बोलूँगा कि अच्छी स्टॉक्स पे पैसा लगाओ जो आने वाले पाँच दस सालों में आपको कुछ अच्छा रिटर्न निकाल के दे पाए। नहीं तो रिलायंस, रिलायंस या अदानी या बड़ी बड़ी जो कंपनी है, इनका जो मेन कोर बिजनेस होता है इंश्योरेंस का नहीं होता क्या? आप खुद ही बताइए, इनका जो कोर बिजनेस होता है इंश्योरेंस का नहीं होता? अगर इंश्योरेंस से पैसा मिलता तो फिर सब लोग बेवकूफ़ नहीं होते, कुछ लोग बन जाते हैं। बाकी आपकी मर्जी। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ है, वो भी केवल इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।